हेलो व्यूअर्स, Mauzzam Foody में आज हम लेकर आए हैं एक बेहद स्वादिष्ट, हेल्दी और बहुत ही जल्दी से बन जाने वाली recipe aloo methi की भूजी। इसको ज़रूर ट्राई करें। आए देखें, सीखते हैं aloo methi की भूजी। Methi भूजी बनाने के लिए हमने लिया है आधा चम्मच ज़ीरा, चार लहसुन के जवे इस तरह कटे हुए, तीन से चार साबुत लाल मिर्च इस तरह कटी हुई, एक चम्मच लहसुन पेस्ट और हींग। हींग आप किसी भी तरह के ले सकते हैं। दो मीडियम साइज़ aloo इस तरह कटे हुए और हमने यहाँ 300 ग्राम methi ली है। तो चलें अब हम अपना methi भुजी बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ हम ले रहे हैं तीन चौथाई सरसों का तेल यानी कि मस्टर्ड ऑयल। क्योंकि ये मस्टर्ड ऑयल है तो हमें इसको पहले अच्छे से गर्म करना होगा और गर्म होने के बाद हम अपने लिए हुए सारे इंग्रेडिएंट्स सिर्फ हींग को छोड़कर सब कुछ मिला देंगे। हमने इसमें ज़ीरा मिला दिया है। अब हम इसमें लहसुन पीसेस मिला रहे हैं। अब हम इसमें डालेंगे अपनी साबुत लाल मिर्च। और साबुत लाल मिर्च के जस्ट बाद हम अपना लहसुन पेस्ट इसमें मिक्स कर देंगे। याद रहे, हमने यहाँ अभी हींग मिक्स नहीं किया है। अब हम इसमें आधा कप पानी डाल रहे हैं। आधा कप पानी डालने के 30 से 40 मिनट के बाद हम इसमें अपनी इस तरह कटी हुई methi मिक्स कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरह से हमें अपनी methi को हमारे इंग्रेडिएंट्स और ऑयल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद हमारी methi थोड़ी सी भुजने लगेगी, यानी कि हमारी methi से थोड़ा-थोड़ा इसका पानी निकलने लगेगा। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक मिलाएंगे और नमक के साथ ही अब हम इसमें अपने aloo पीसेस मिक्स कर देंगे। अच्छे से हमें मिक्स करना है।
अब हम इसमें आधा कप पानी और मिलाएंगे और इसके बाद हम 15 मिनट तक इसको ढककर पकाएंगे। याद रहे, इन 15 मिनट के बीच-बीच में हम इसको थोड़ा-थोड़ा चलाकर देखते रहेंगे। याद रहे, हमारी फ्लेम स्लो पर है। 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम एक बार चेक कर लेंगे कि हमारे आलू गले हैं या नहीं। ये थोड़े से अभी हार्ड हैं। इसी बीच अब हम अपना हींग इसमें मिक्स कर देंगे। हींग मिक्स करने के बाद अब हम इसको 3 से 4 मिनट तक और इसी तरह स्लो फ्लेम पे पकाएंगे। व्यूअर्स, 4 मिनट के बाद अब हमारा methi भुजी एकदम तैयार है। अब हम अपना फ्लेम ऑफ कर देंगे और methi को सर्व करेंगे। व्यूअर्स, आपको हमारी ये डिश कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और अभी तक अगर आपने Mauzzam Foody को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर।